हलो बच्चो नमस्कार पेरे बच्चो हम तभी ने मिलकर सेवन चैप्टर का पर्मूटेशन तक का टॉपिक खतम गर लिया है और आज बच्चो हम कॉम्बिनेशन पढ़ने जा रहे हैं क्या पढ़ने जा रहे हैं क्या पढ़ने जा रहे हैं कॉम्बिनेशन और इसके अंदर कुछ एक दो रूल्स ज्यादा हैं और वही रूल्स हमें पढ़ने हैं और उन रूल्स के ही अकॉर्डिंग हमें सारे कोशन सॉल्फ करने हैं ठीक है आईए combination solve करते है तो बच्चों combination क्या है देखिए नाम से ही clear है permutation का मतलब ता selection करना और combination का मतलब क्या है बच्चों combination का मतलब भी selection करना ही है लेकिन जब अलग-अलग category में हमें selection करना हो तब हम combination का इस्तेमाल करते हैं जैसे माल लीजी आपके पास 20 player है 20 cricket players है ठीक है जिसमें से 7 आपके पास baller है और आपके पास 13 batsman है ये हैं बच्चों लेकिन आप मुझे ये बताइए क्या आप किसी team के अंदर 20 लोग खिला सकते हैं 20 player खिला सकते हैं जी नहीं आप 11 player खिला सकते हैं 20 में से आप 11 player को ही एक team में जगा दे सकते हैं तो अब ये बताइए अगर आप से ये कह दिया जाए कि भाई 4 baller खिलाना बहुत कंपलसरी है 4 baller खिलाना कंपलसरी है तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि 7 में से 4 baller खिलाना तो बिलकुल कंपलसरी है ही अगर एक cricket team बनानी है तो cricket team बनानी के लिए कितने players की ज़रुत होती है 11 ठीक है जिस में से हमें 4 baller खिलाना भाई कंपलसरी है कि आपको 4 baller खिलाने ही पड़ेंगे हर हाल में तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास 3 baller 7 लेकिन हमें select कितना करना था चार अच्छा team में select कितने करने है 11 बंदे तो 11 में से 4 तो उमने baller ले लिए तो batsman कितने लेने की जूरुत पड़ेगी 7 कितने में से 13 में से कितने में से 13 में से तो देखो यानि क्या मैंने 2 अलग-अलग selection की मतलब क्या कि जब अलग-अलग type की selection को एक साथ combine कर दिया जाए चाया multiple terms में चाया plus के term में तो उसी को कहा जाता है combination उसी को क्या कहा जाता है बच्चो combination means कि जब दो अलग-अलग selection या दो से ज़्यादा selection हो और उसे combine करके हम result निका लें तो उसी को हम कहते है combination और permutation का मतलब होता है selection कोई दिक्कत किसी बच्चे को तो आईए पता करते हैं कि कैसे questions और हमारे सामने solve होंगे और किस तरह के formula हमारे सामने आएंगे तो formula number बच्चो 1 N, C, R N का मतलब number of terms C का मतलब combination R का मतलब जो selecting terms है तो इसका होता है N factorial R factorial N minus R factorial क्या होता है N factorial R factorial N minus R factorial second अब कह रहा N, C, N अगर यह आजाए तो क्या होगा तो बच्चो N, C, N होता है हमेशा कितना मैं आपको बता दूँ यह होता है 1 ठीक है third N, C, 1 यह कितना होता है बच्चो N, C, 1 होता है N अगर यह आता है N, C, N minus R N, C, N minus 1 N, C, N minus 1 तो यह भी किसके बराबर होता बच्चो 1K किसके बराबर होता है सरी किसके बराबर N, K किसके बराबर होता है N, K आगे आगे सारे result देखेंगे n c n किसके बराबर है 1 के बराबर है ठीक फिर n c ठीक है n c n 1 के बराबर n c 1 n के बराबर n c n minus 1 n के बराबर 5th n c 0 n c 0 किसके बराबर एक मिनट एक मिनट बच्चो n c 0 था बच्चो 1 के बराबर छटा ठीक है एक बात और याद रखना बच्चो n c n minus r बराबर होता है n c r के n c n minus r किसके बराबर होता है n c r के ये भी याद रखना है हाँ एक लाश फॉर्मूला और 7th कि n c a plus n c b ठीक है n c a plus n c b plus नी ऐसे लिए बराबर ये n c a बराबर n c b अगर क्या हो बच्चो n c a बराबर n c b के हो तो दो केस बनते हैं पहला केस या तो n बराबर होगा a plus b के भाई पहला केस क्या बनता है या तो n बराबर होगा किसके a plus b के ठीक है या तो condition क्या होगी बच्छो या तो A बराबर होगा B के दो में से कोई A case होगा ठीक है तो फिर से देख लेंगे NCR open होता है N factorial upon R factorial N minus R factorial Ncn value 1 मतलब अगर मैं कहता हूँ 4C4 तो इसकी value direct लिखते हैं 1 यहां पे Nc1 N मतलब अगर मालो लिखता हूँ 5C1 तो बराबर आएगा 5 यहां पे हंजी Ncn minus 1 यानि अगर मैं लेता हूँ 6C 6 minus 1 5 तो यह किसके बराबर आएगा 6K ठीक है Nc0 बराबर 1 तो इसका मतलब क्या है अगर मैं लिखता हूँ 7C0 तो बराबर किसके आएगा 1K ठीक है और Ncr बराबर होता है Ncn minus R बराबर होता है Ncr के मतलब अगर मैं लिखता हूँ 5C 5 minus 2 ठीक है तो 5 minus 2 कितना होगा 3 ठीक है तो यह बराबर किसके होगा यह होगा 5C2 के बराबर होगा किसके बरावर होगा पांच सी दो के बरावर होगा चाहे तो सॉल्व करके देख लेना चाहे तो सॉल्व करके देख लेना चलो सॉल्व करके दिखाई देता हूं तो मैं साल्व करके दिखाए देता हूं 5C2 5C 5-2 5-2 क्या है तीन बराबर 5C2 इसके बराबर वह फाइव फाइव सी 3 5C3 solve करना 5 factorial 3 factorial 5-3 factorial इसी तरह 5 factorial 2 factorial 5-2 factorial वह फाइव पाइव पाइवं अपउन त्री फैक्तोरियल यह पांच में तीन गया 2 factorial हाँ वही 1 2 factorial 5 में 2 गया 3 factorial तो वही यह यह तो same कट गया answer आगया 1 बराबर 1 तो इस तरीके से ठीक है तो n c n minus r बराबर होता है ncr के ठीक है और n c a अगर बराबर है n c b के n c a अगर बराबर है n c b के तो n किसके बराबर होगा n plus b a plus b के जैसे माल लो nc6 के बराबर nc5 के है ठीक है nc6 बराबर है nc5 तो इसका मतलब n क्या होगा 6 प्लस 5 यह नि n की value कितनी आ जाएगी 11 n की value क्या जाएगी 11 तो ये भी case बन सकता है और अगर ये चीज बराबर दी रखे पहले से तब तो बात ही खतम हो गई ठीक है तो इस तरीके से करना है तो फटा फटी फॉर्मले उतार लो फिर questions करवाऊँगा sorry note कीजिए इसको note होगे बचो चलिए झाल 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 चले बजो 7.4 निकाल लेंगे और 7.4 का question number first करेंगे nc8 बराबर nc2 है तो find the value of nc2 देखो अगर बच्चो इसको देखो गए तो क्या आपको यह nca बराबर ncb के बराबर लग रहा है जल्दी बताओ nca बराबर ncb हाँ की ना तो क्या मैं n बराबर a प्लस b लिख सकता हूँ बिलकुल a कितना 8 b कितना है 2 तो n की value कितनी हागी 10 तो हमें क्या find करना है now nc2 और nc2 का मतला n की जगा पे 10 c की जगा पे 2 लगाओ formula 10 factorial 2 factorial 10 minus 2 factorial तो 10 factorial 2 factorial 10 में से 2 गया 8 factorial 10 into 9 into 8 factorial 2 into 1 into 8 factorial 8 factorial 8 factorial गया 2 से 5 और यह 9 into 5 45 यह आपका अनसर है नोट कीजिए अब सेकिंड का फर्स्ट पॉइंट करवाता हूँ चलिए मिठाओं हाँ जी सेकंड का फर्स्ट सेकंड का अब खुद करेंगे यहाँ पर दिया हूँ है 2 n c n 3 रेशो n c 3 बराबर 12 रेशो 1 के रहाँ find the value of n ठीक है जी बच्चो 2 n c 3 रेशो का मतलब n c 3 बराबर 12 बटा 1 यही है 12 बटा 1 अब 2 c 2 n c 3 को कैसे लिखेंगे 2 n का factorial upon में 3 का factorial upon में 2 n-3 का factorial यह इसको open करेंगे अब इसको लिखना है n का factorial 3 का factorial n-3 का factorial बराबर 12 बटा 1 fraction के नीचे fraction पलट जाएगा 2 n factorial upon में 3 factorial 2 n-3 का factorial इसको पलट जाएंगे, 3 उपर, 3 फैक्टोरियल उपर, n-3 फैक्टोरियल नीचे, upon n फैक्टोरियल बराबर 12 बटा एक, 3 फैक्टोरियल से 3 फैक्टोरियल कट गया, अच्छा, अब देखो, जैसे 10 फैक्टोरियल होता है, इस तरह के से तब तक जब तक बनना आजाए इसी तरह अगर n को खोलोगे तो क्या बनेगा n multiply n-1 multiply n-2 multiply तब तक खोलते रहोगे जब तक बनना आजाए जब n को ऐसे खोल सकते तो 2n को भी ऐसी खोल सकते है 2N multiply 2N minus 1 multiply 2N minus 2 इस तरीके ते कब तक जब तक बनना आ जाए ठीक है तो देखिए उपर कौन से factorial है 2N का factorial तो खोलो इसे 2N multiply 2N minus 1 multiply 2N minus 2 multiply 2N minus 3 यहीं रोग दूँगा क्यों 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 कि last यहां पर कट रहा है multiply इसको N minus 3 यहीं रहेगा जो बड़ा होता उसको खोलते हैं यह तो N में पहले ही 3 कम है तो खोलेंगे हम किसको N को N multiply N minus 1 multiply N minus 2 multiply N minus 3 बराबर 12 बटा 1 हाँ बढ़े 2N factorial थे 2N minus 3 factorial गया N minus 3 factorial गया ठीक है हाँ जी अब देखो क्या करेंगे जिसमें जो common इसका कुछ common नहीं आ रहा है इसमें 2 common आ रहा है बाहर निकाल दो तो 2 common निकाल दो थो 2 into 2N into में 2N minus 1 2 common निकाल दो बचोगा N minus 1 बचए गया N minus 1 यहाँ क्या बचआ N minus 1 N minus 2 बराबर 12 बटा 1 N से N कटा N minus 1 से N minus 1 कटा बचए क्या गया बज गया 2 2 जा 4 2N-1 अपॉन N-2 बराबर 12 बटा 1 4 से 12 काटूंगा 3 1 की multiply इससे 2N-1 N-2 की multiply इससे तो 3N-2 2N-1 3N-6 उठा के इदर इठा के इदर minus 6 इदर आके plus 2N इदर आके minus यह आगया 5 3N में से N गया 5 तो N की value कितनी आगी बच्छो 5, N की value कितनी आगी 5, जल्दी करो कर लो कर लो कर लो नोट कर लो इसका second part आपको खुद करना है देगा जी चलिए Question number सबसे पहले करेंगे हम 4 क्या करेंगे हम 4 कह रहा है In how many ways can a team of 3 boys and 3 girls be selected from 5 boys and 4 girls लो जी आपके पास 5 लड़के हैं 4 लड़किया हैं लेकिन जो आपको team बनानी है वो 3 लड़के और 3 लड़कियों की team बनानी है तो आईए हाँ जी Total number of boys कितने बच्चों? 5 Total number of girls कितनी है? 4 Now Total number of selecting boys हाँ जी boys कितने select करने हैं? 3 Total number of selecting girls कितनी लड़कियां? 3 Now जब ऐसा है तो बस हमें काम खतम करना है बच्चों हमें number of arrangement निकालना है number of arrangement निकालना है बच्चों तो कैसे निकालेंगे? बच्चों लड़के कितने हैं? 5 और select कितने लड़के करने हैं? 3 हाँ जी अब देखो मैं आपको यह बताना चाहूँगा दो बातें दो बातें याद रखना काम खतम हो गया, काम खतम नहीं हुआ काम खतम हो गया, काम खतम नहीं हुआ काम खतम हो गया इसका मतलब क्या है? कि आपको जितना select करने के लिए बोला है आपने उतना select कर लिया और उसके बाद नई condition बना रहे हूँ उसके बाद नई condition मतलब team बनाने के बाद भी एक नई condition बन रही है ठीक लेकिन दूसरा कि काम खतम नहीं हुआ है काम खतम नहीं हुआ है और फिर भी हमें दूसरे selection पर जाना पड़ रहे है तो तो अगर आपका काम खतम हो जाए वर्क कंप्लीट हो जाए आपका काम खतम हो जाए वर्क कंप्लीट हो जाए और वर्क कंप्लीट होने के बाद भी न्यू कंडिशन बनानी पड़ रही है वर्क कंप्लीट के बाद भी क्या बनानी पड़ रही है new condition बनानी पड़ रही है तो ऐसे case में बच्चो हम सारे काम को सारे work को plus करते हैं सारे work को क्या करते हैं? plus लेकिन अगर work incomplete है काम खतम नहीं हुआ है ठीक है? और फिर भी नए selection पर जाना है new selection पर जाना है, किस पर जाना है? new selection पर, तो ऐसे काम में हम work को work से multiply करते हैं, work को work से क्या करते हैं? multiply करते हैं कहने का मतलब क्या है? समझेंगे इदर देखो, पांच लड़कों में से तीन लड़के हमने select कर लिए लेकिन जो हमें team बनानी है, वो कितने की बनानी है? तीन लड़कों की लड़के बाद कोई नई condition बनती, तो हम हम इसमें जाते हैं, लेकिन काम अभी incomplete है, क्यों? क्योंकि लड़के select अभी तक हुई नहीं, जब लड़के select नहीं हुई है तो हमें नए selection के पास जाना है किस के पास? लड़कों से अब किस पर जाना है? लड़कियों पे, तो हम क्या करेंगे वरक को? multiply, मतलब लड़कों को हमने select कर लिया, और फिर अब हमें किस के selection के लिए जाना है? लड़की के selection के लिए काम खतम हुआ नहीं था, क्योंकि लड़के भी चुनने थे, लड़के भी चुननी थी, लेकिन हमने चुना कि अभी तक? सिर्फ लड़के चुने हैं तो इसलिए multiply लगाएंगे, क्या लगाएंगे? multiply, क्योंकि work खतम नहीं हुआ, और जब work खतम नहीं हो रहा है फिर भी हमें new selection में जाना पड़ रहा है मतलब boys से किस में जाना पड़ रहा है? लड़की में तो इसलिए हमें multiply करना पड़ेगा क्या? दोनों के work को तो मतलब हमने 5 में से 3 लड़के चुन लिए और लड़के कितनी चुननी है? 4 में से 3 तो भाई, मेरा काम अब जाके complete हुआ 5 में से 3 लड़के भी चुन लिए और 4 में से 3 लड़के भी चुन लिए और अभी अभी मैंने सिखाया था multiply ये क्यासा लग रहा है? ये लग रहा है ये लग रहा है आपको n c n minus 1 n c n minus 1 तो किसके बरावर होता है? n की तो देखो 4 c 4 minus 1 क्या होता है? 3 तो किसके बरावर आजाएगा? 4 के बरावर आजाएगा तो इस पूरे की value क्या जाएगी? 4 तो 5 factorial, 4 factorial, 3 factorial 3 factorial 5 में से 3 गया, 2 factorial गुने में 4, 3 factorial तो 3 factorial गया? 5 गुना 4 गुना 4 और 2 factorial का मतलब 2 गुना ही तो 2 से काट देंगे 5 चो के 20 दुनी, 40 answer तो हम 40 तरीके से लड़के और लड़कियों के टीम बना सकते हैं नोट करो अब है हमारे पा कोशन नमर पाँच नोट कीजे, फिर कराता हूँ कोशन नमर पाँच कर लो, अच्छो आज ही खतम हो जाए गई चलिए, मिटा दूँ कोशन नमर पाँच हाँ जी, बच्छो नाइन बाल सेलेक्ट करने हैं जिसमें 6 रेड बोल हैं, 5 वाइड बोल हैं 5 ब्लू बोल हैं और हर कलर में से 3 बोल निकालने हैं तो चलो भाई, सेलेक्शन बताओ पाँच का कोशन कर रहे हैं जल्दी बताओ बच्छो लाल बोल कितने हैं? 6 टोटल नमर ओफ वाइड बोल्स कितने हैं? 5 टोटल नमर ओफ ब्लू बोल टोटल नमर ओफ ब्लू बोल्स अब इसने बोला है टोटल 9 बॉल निकालने है लेकिन टोटल 9 बॉल में से हर कलर का 3 बॉल होना चाहिए हर कलर के कितने बॉल होने चाहिए 3 कलर, तो number of ways या arrangement number of ways to select to select each color बॉल हाँ जी, चलिए हर कलर के 3 बॉल निकालने है और टोटल 9 बॉल निकालने है ये बात ध्यान में रखना है, हर कलर के each color के 3 बॉल और टोटल कितने बॉल निकालने है, 9 बॉल यानि काम तब खतम होगा जब आप 9 बॉल निकालनेगे, और हर बॉल के कितने, हर कलर के कितने बॉल, 3 बॉल करेंगे तो वाइड बॉल 5 պहीं है इसमें Select किया मैंने तीन हachsen टोट ल कितनerson स्यवड़ करने हें नो और अभी तक कितने किये हैं तीन रेड़् के तीन है तीन वाईट तो यानी चे अभी भी एकाम खतम नहीं हुआ तो क्या लगाएंगे multiply अब blue ball कितने है 5 5 सी 3 और ये कितना जाएगा बच्चो 3 कितना जाएगा 3 क्योंकि हर color के 3 ball तो देखो 3 लाल के 3 white के 3 blue के तो तीनों के 3 तीन color select कर लिए इसका मतलब मेरा answer बिलकुल अब सही आने वाला है बस अब solve करना इसको तो solve कीजिए 6 factorial 3 factorial 6 minus 3 factorial multiply 5 factorial 3 factorial 5 minus 3 factorial multiply 5 factorial 3 factorial 5 minus 3 factorial तो यह आएगा 6 गुना 5 गुना 4 गुना 3 factorial ये 3 factorial ये भी 3 factorial 5 factorial का आएगा 5 गुना 4 गुना 3 factorial 3 factorial 2 gona 1 2 factorial multiply 5 gona 4 gona 3 factorial 3 factorial 2 factorial 3 factorial 3 factorial कटा 3 से 3 कटा 3 से 3 कटा 6 gona 5 gona 4 3 gona 2 gona 1 multiply 5 gona 4 2 gona 1 5 gona 4 2 gona 1 हाँ बै तो 3 दुनी 6 कट गया 2 दुनी 4 2 दुनी 4 क्या वन गया पांचों के 20 10 10 तो यह आगे आपका 2000 तो यह आप 2000 तरीके से बच्छों क्या कर सकते हो 2000 तरीके से आप इन बॉल्स को सलेक्ट कर सकते हो चलिए नोट कीजिए अब आ रहा है कोशन नमबर 8 सेम कोशन नहीं बच्छों एक बैग में 5 ब्लैक बॉल है एक बैग में 5 ब्लैक बॉल है और 6 रैड बॉल है ठीक है और हमें सेलेक्ट करने हैं दो ब्लैक बॉल और तीन रैड बॉल हो जाएंगे सेलेक्ट 5C2 मंटिपलाई 6C3 ये कर लेना कोशन नमबर 7 और कोशन नमबर 9 ये करते हैं हम लोग ये मिटा रहा हूँ अच्छो कोशन नमबर 7 आईए कोशन नमबर 7 देखो हाँ वई हमारे पास 17 प्लेयर हैं जिसमें से एक क्रिकेट टीम बनानी है 11 प्लेयर की और कैरा विच ओनली 5 प्लेयर कैन बॉल और 17 में से सरी 5 प्लेयर ऐसे हैं जो बॉल डाल सकते हैं ठीक है और इफ क्रिकेट टीम आफ 11 यानि कि 11 प्लेयरों की जो क्रिकेट टीम बनानी है उसमें एक्जेक्ली चार ही बॉलर लेके जाने हैं एक्जेक्ली चार ही बॉलर लेके जाने हैं तो बताओ टीम कैसे बनेगी देखो ये सायद 만 ने अभी थोड़ी तीर पहले इस दो अग्माइब पढ़ा दी आपको कि भई 17 बंदे हैं पूरे टीम में 17 बंदे हैं जो किरकेट खेलते हैं ठीक है 17 में से 17 में से 5 वो है जो बॉल डालते हैं तो अकर 17 में से 5 वो हैं जो बॉलर हैं तो मुझे बताईए batsmen कितने है batsmen कितने होंगे 12 batsmen होंगे हा की ना कितने batsmen होंगे 12 batsmen होंगे लेकिन प्यारे बच्छो मुझे 17 में से team कितने की चुननी है 11 player की चुननी है 17 में से कितने player की team चुननी है 11 player की और लेकिन उसमें ये बोला है हमारे पाँच बोलर भले ही है 17 मेंसे 5 बोलर है लेकिन जो टीम बनानी है उसमें 4 बोलर लेके जाना 100% जरूरी है मतलब 5 मेंसे 4 बोलर तो आपको लेके जाना ही पड़ेगा हर हाल में ठीक है तो अब एक बात बताईए अगर 11 मेंसे 4 बोलर fix कर दिये जाए तो batsman कितने लेके जाऊंगा भाई तो batsman तो मैं 7 लेके जाऊंगा कितने मेंसे 11 मेंसे लेकिन क्या 11 हमें सेलेक्ट करने है नहीं हमें तो batsman में सेलेक्ट करना है क्योंकि 5 बोलर मेंसे 4 बोलर सेलेक्ट किया तो batsmen किस में से select होंगे 12 batsmen में से 7 batsmen select होंगे तब ही जाके 7 batsmen 4 baller मिलके कितने की team बनेगी 11 बंदों की team बनेगी तो बस यही चीज हमें यहां दिखानी है तो कैसे दिखाएंगे देखो total number of player total number of players total number of players कितने 17 ठीक है अच्छा अब total number of player अगर 17 है तो total number of baller अजी baller कितने है total 5 यह बात हमें पहले ही दी वी है तो अगर total number of baller 5 है तो total number of batsmen कितने होंगे batsmen भाई यह 17 में से 5 कि 12 ठीक है अच्छा अब मुझे team चुननी है 11 player की Now the number of ways to select cricket team cricket cricket team और बच्चो मुझे जो cricket team select करनी है मुझे जो cricket team select करनी है वो 11 players की करनी है कितने में से 17 में से कैसे कैसे करनी यह भी सुनो सबसे पहले उसने बोला कि मेरे पाँच बोलर है और 4 baller तो मुझे लेके जाने ही जाने तो 5 baller में से चार बोलर तो मुझे लेकर जाने ही जाने है तो ये बताओ क्या मेरा काम खतम हो गया जी नहीं हुआ टीम तब बनेगी जब पूरे ग्यारा प्लेर होंगे टीम तब बनेगी जब पूरे ग्यारा प्लेर होंगे लेकिन अभी तक कितना सेलेक्ट किया हुआ है चार, तो अभी साथ और रह रहे हैं, तो क्या लगाएंगे, मंटी प्लाई, अच्छा, साथ क्या लेके जाने हैं, बैट्समेन, और बैट्समेन थे कितने हैं, हमारे पस, बारा, तो बारा में से साथ सेलेक्ट करने हैं, तो यह नि बारा में से साथ सेलेक्ट करने हैं, तो दे 12 गुने में 11 गुने में 10 गुने में 9 गुने में 8 गुने में और ये 7 फैक्टोरियल 12 पांच फैक्टोरियल 7 में 7 गया 5 गुना 12 गुना 11 गुना 10 गुना 9 गुना 8 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1 हाँ भई 3 चोके 12 ठीक है और फिर 5 दुनी 10 यह बख गया five गुने में 11 गुने में 9 आठ आठ 54 गुने में 11 गुने में 9 on 11 का करेंगे जीरो और 44 गुने में 90 ते करेंगे जीरो six और ये 39 तो इतने 3900 तरीके से बस्यों हम लोग क्या सकता है इसके ग्यारपorama की टीम चुन सकते हैं अट है चलिए, नोट कर लीजी कर लाए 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 हाँ अचो इसके बाद आता है कोशन नुमर नाइ हांजी कोशन नुमर नाइ in how many ways can a student choose a program of five courses in nine courses are available and two specific course are compulsory for every student तो लो भै कैसे करना देखो हांजी बच्चो हांजी बच्चो देखो क्या रहा है आपके पास ना टोटल बच्चो nine course हैं कितने course हैं नाइन में से आपको five course select करने हैं नाइन में से आपको five course select करने हैं तो बचे कितने course साथ course जब compulsory है तो इसका मतलब जो बच्चा five course करेगा उसको भी ये वाले दो course करने ही पढ़ेंगे हर हाल में तो इसका मतलब नो में से 7 course तो ऐसे हैं जो आपselect कर सकते हो और दो course ऐसा जो compulsory है लेकिन आपको पढ़ने कितने course हैं pięach course आपको पढ़ने कितने course है पांच course अब प्यारे बच्चो जब यह 2 course compulsory है तो उसको यहाँ भी थो पढ़ने पढ़ेंगे इन 5 में हैं तो पांच में तो दो पढ़ने पढ़ेंगे, तो पढ़ने, अब सेलेक्ट करने के लिए कितने रहे गए, बात में से, तो बस बात खत्म, टोटल नंबर अफ कोर्स, नाइन, टोटल नंबर अफ कमपल्सरी कोर्स, तो कितने हैं, तो नाओ, टोटल नंबर अफ सेलेक्टिंग कोर्स, तो कितने हैं, बच्चो, साथ, कितने हैं, साथ, नाओ, the number of ways of selecting course हाँ भई, तो जल्दी बताओ 2 तो fix ये तो करने ही पड़ेगा, रह गया 7 तो भई, 7 में से कितने चुनने के लिए रह गए, 3 चुनने के लिए रह गए बस बात खत्म, 7 factorial 3 factorial, 7 minus 3 factorial, तो 7 factorial 3 factorial, 4 factorial 7 into 6 into 5 5 into 4 factorial 3 into 2 into 1 into 4 factorial cancel out, 3 to 6 75 to 35 तो 35 तरीके से क्या कर सकते हैं बच्चों course को select कर सकते हैं तो जल्दी से ये note कर लीजिए ठिके друзья के बचल कि आ अब ह्योच्चन नबर 6 आañदे ये country के डिए ये ख्यूच्चन देशा अब को कॉस्चन नमर 15 आए ये नूँच्ट नहीं कराया तो बच्चों यह मैं नहीं कराऊंगा क्योंकि इसकी जगा मैं करवाऊंगा example number कौन सा example number 19 ठीक है क्योंकि अगर यह कर लोगे तो सब कर लोगे तो आज का आखरी question इसके बाद combination खतम अगली class में permutation का permutation की एक class रह जाएगी फिर खतम permutation यानि permutation combination completely खतम हो जाएगा अगली class में एक से डेड़ class का यह मानके चलो मतला एक ही class का मानके चलो एक class में आपका permutation combination खतम ठीक है चलिए देखेंगे जड़ा example number 19 लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कार्ट के बारे में थोड़ी से जानकारी देते हैं वैसे तो आप लोगों ने 10th class में कार्ट के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लिया है लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए देखें बच्छो यह होता है diamond ठीक है जी यह होता है हर्ट ठीक है यह होता है यह होता है क्या जानते है यह याद है मुझे किसका होता है यह यह क्लब होता है न और यह होता है इसपेड देख लेना सायद मुझे लग रहा है कि कहीं उल्टा सीधा नँ आओ बसिते ना बताब बन बलेक वाले में स्पेड और क्लब होते हैं यह दोनों ठीक है और civ ora ready यह होते हैं मैज्छ रेड कलर के और क्लब और होते हैं कि ब्लैक कलर के यह से कि को तोड़ा सा ध्यान निया रहा है कि तैस्ट ने हैं हम ठीक है जी तो इतना पता है मनलब कोश्चन करवा देंगा आपको अच्छ सब के अंदर एक एक king भी होता है, सब के अंदर एक एक qn भी होती है, और सब के अंदर एक एक jack भी होता है, जिसे हम लोग गुलाम कहते हैं, और उसके बाद numeric digit होती है, और टोटल कितने काड होगे, तेरा, चाहे तो देख लो, इसके भी तेरा, इसके भी तेरा, इसके भी तेरा, इसके भी तेरा, तो बच्चों एक बाद याद रखना, इसे कहा जाता है, suit, इसे क्या कहा जाता है, suit इसे क्या कहा जाता है, suit ठीक है जी तो अगर आप से कोई बोले, diamond suit में कितने card होते हैं, 13 card होते हैं herd suit में 13, club suit में 13 spade suit में 13 K, Q और J K, Q और J, king, queen और jack ये इनको कहा जाता है, face card क्या कहा जाता है, face card क्योंकि इन पर चेहरे बने होते हैं ठीक है, अच्छा 13 suit diamond के, 13 suit किसके, herd के, तो total कितने suit हैं, total 13 plus 13, तो total 26 card हो गए, किसमे, red suit के, red suit के कितने card हो गए, 26, यानि red वाले 26 card होते हैं, बच्छो, और इसी तरह 13 इसके, और 13 इसके total 27, तो black वाले के कितने हो गए, बच्छो, black वाले के भी 26 cards हो गए, black वाले के भी कितने cards हो गए, 26 cards हो गए, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है और यह यहीं खतम होता है फिर मैं questions करवाते हूं, जल्दी note करो इसको एक minute के अंदर वीडियो पॉस करो और इसको note करो ठीक है चलिए, मिटा दूँ चलो question number 19, sorry, example number 19 आप से बोला गया है what is the number of ways of choosing 4 cards, चार card चुनने हैं 52 cards में से, total कितने card होते हैं 52 card, तो कह रहा है बताओ, इन पांचों की value क्या है तो बच्चों सबसे पहले याद रखना इन पांदर जो यह 5 points दिए हैं 5 questions निया, 6 questions है एक question देखो, उपर वाले में ही चुपा हुआ है what is the number of ways of choosing 4 cards from the 52 52 from a pack of 52 cards तो बच्चों लो, total number of cards सबसे पहले याद लिगो, total number of cards, तो कितने हैं 52, total number of selecting cards हाँ बच्चों कितने card select करने हैं, 4 now number of number of ways of selecting cards हाँ बच्चों कितने तरीके से 4 cards चुन सकते हैं तो 52, C, 4 52, C, 4 52 factorial 4 factorial 52 minus 4 factorial solve कर दोगे तो बच्चों मैं solve नहीं करा रहा हूँ अब खुद करना solve करके इस cancer आएगा 2,70,725 ठीक है, यह आ गया अब आता है first part अब इसका आता है first part कैरा four card are of same suit four card are of same suit जो चार card निकलने चाहिए इस question में, पहले question में बोला है जो चार card निकलने चाहिए वो same suit के निकलने चाहिए यानि अगर मैं चार card निकालू तो चारो diamond से ही आए अगर मैं चार card निकालू तो चारो herd से ही आए चार कार्ड निकालो तो चारो कलब से ही आए चार कार्ड निकालो तो चारो स्पेड से ही आए ठीक है जी? चलो Number of ways of selecting cards from same suit from same suit हां जी अब मुझे ये बताओ same suit तो यहाँ पर करूँगा मैं हां जी अगर माल लीजे चारो कार्ड diamonds आए अगर माल लीजे चारो कार्ड किस से है बच्छो diamond से तो तेरा कार्ड होते है diamond में select कितने करने चार और भाई select भी कितने करने है हमें चार ही कार्ड करने काम तो खतम हो गया काम तो क्या हो गया? खतम लेकिन काम खतम होने के बावजूद भी बच्चो अगर ये diamond से चारो कार्ड आये हैं तो speed से भी तो आ सकते हैं, hurt से भी तो आ सकते हैं club से भी तो आ सकते हैं, यानि काम करने के बाद, काम खतम करने के बाद एक नई condition बन रही है याद आया काम खतम करने के बाद एक नई कंडिशन बन रही है तो अगर काम खतम होने के बाद भी एक नई कंडिशन बन जाए तो हम प्लस लगाते हैं तो अच्छो डायमेंड से जब मैंने चार कार्ड ले लिया तब भी काम करने की एक नई कंडिशन बन रही है क्या कि हो सकता चारो कार्ड हर्ट से आ जाए अभी भी एक नई कंडिशन बन रही है प्लस हो सकता क्लब से चारो कार्ड आ जाए अभी भी नई कंडिशन बन रही है प्लस 13C आँ जी next क्या बनेगा चार ये diamond से ये हर्ट से ये spade से और 2 बार 4 बार ठीन बार 4 बार एन टो में 3C 4, 4 इन टो में 13 factorial 4 factorial 13 minus 4 factorial 4 factorial ठीनिये 4 को मत काट देना गल्थी से भी 13 factorial, 4 factorial 13 में से 4 गए कितने बच्च कर रही 9 factorial, तो सॉल्व करोंगे पता ही ये कैसे करना है, ठीक है तो जब solve करोगे तो सब कुछ multiply होके इसका answer आएगा answer में direct लिख दे रहा हूँ इसका answer आएगा बच्छो कितना 2860 2860 solve तो करी लोगे ना factorial 13 को खोल देना 13 गुना 12 गुना 11 गुना 10 गुना 9 9 से 9 कट जाएगा 4 को खोलना 4 into 3 into 2 into जो कटे कार्ट देना solve करना इतना answer आजाएगा चलिए पार्ट नॉम्बर सेकेंड अब क्या कह रहा है 4 कार्ट बिलॉंग 4 4 different suit लो भाई number of ways of selecting cards from different suit from different suit हम जी different suit से अब चारो कार्ड यानि चारो कार्ड चार कार्ड है और चारो अलग अलग suit से निकलने चाहिए तो माल लो पहला कार्ड निकला diamond से पहला कार्ड किस से निकला diamond से तो अब बताओ भै यहाँ पे तो चारो के चारो कार्ड diamond से निकाल लिया तो काम खतम हो गया था लेकिन यहाँ पे पहला कार्ड निकला diamond से तो क्या काम खतम हुआ, जी अब नहीं हुआ, अब की बार काम खतम नहीं हुआ, लेकिन इस वाले में काम खतम हो गया था, तो इसलिए पलस लगाया, इसमें काम incomplete है, तो इसलिए next काम के लिए हम क्या लगाएंगे, multiply, और पहला कार्ड मालो diamond से, तो दूसरा कार्ड hurt से, अभी भी काम खतम नहीं हुआ, चौथा कार्ड कहां से, जल्दी बताओ, भाई, कलब से, तो चारो कार्ड काम खतम हां जी, nc1, n होता है, तो 13c1 क्या होगा, 13 13 13 13 13, और 13 13 13 13 क्या होता है, तेरा की पावर 4, ठीक है, इसके आगे solve नहीं कर पाओगे, ठीक है, 13, तरी, 3rd part, अब क् इसने, our face cards, क्या काया है, our face cards, भई face card होने चाहिए, कौन से card होने चाहिए, face card, तो मुझे बताओ, number of ways of selecting, of selecting face cards, हाँ जी, अब एक बात बताओ, मुझे, simple सी बात बताओ, बच्चो, total face card कितने है, 12 है की नहीं है, चाहे तो देख लो, हाँ बई, 4 king, 4 queen, और 4 jack, 4 plus 4 plus 4, total face card कितने है, 12 face card है, total कितने face card है, 12, और हमें select कितने करने है, 4, बस बात खतम, 12 factorial, 4 factorial, 12 में से 4 गया, 8 factorial, solve कर देना, पता ही आपको कैसे होगा, 12 गुना, 11 गुना, 10 गुना, और क्या होता है, 9 गुना, 8 factorial, 4 गुना, 8 factorial कर जाएगा, 4 तिया 12, और 2 पंजे 10, ये 55 गुने म नो, तो 9 पंजे 55, 9 पंजे 55, 505 आएगा, ठीक है, चलिए, अब अगला question, ठीक है, किया तो सही है न मैंने, 4 तिया 12, 45 और 4, 45 और 49, ये आएगा answer, ठीक है, 4th, 2 are red card, and 2 are black card, लो भई, 2 are red card, 2 are number of ways, number of ways of selecting, selecting, 2 red, and 2 black card, हां जी, जल्दी बताओ, अब क्या होगा भई, भई, red card है कितने, 26, ठीक है, और 26 में से 2 card निकालने है red के, 26 में से 2 card निकालने है red के, तो क्या काम खतम हो गया, अरे काम तो तब खतम होता ना, जब मैं 4 card निकाल ले था, लेकिन काम तो खतम हुआ नहीं, तो multiply, 26 card black के, और यह multiply में 2, solve कर लोगे, हाँ भई, यह multiply में यह, तो बस बात खतम, solve करोगे, solve करके, answer आजाएगा आपका, answer आजाएगा इसका बच्चो, सब कुछ solve करके, इसका answer आएगा, 15, 105625, ठीक है, अब last part, number of ways, number of ways, of selecting, of selecting,acards of same color, cards of same color, recognize same color के होने चाहिए, तो बस बात खतम हो गई, हाँ जी, अब बता ओ, 26, मानलो लाल हैं, और मानलो चारो के चारो कार्ट लाल कलर के निकल गए, चारो के चारो कार्ट का निकल गए, लाल कलर के, बता ओ, काम खतम हो गया न बच्चो, हो गया आपकी बार, अ अब की बार अगर काम खतम हो गया तो काम खतम होने के बाद एक नई condition बन रही है कैसे खाली red color के card थोड़ी है black भी है तो भाई हो सकता है कि जब चारो card red color से आ रहे हैं तो चारो card black color से भी दो आ सकते हैं तो दो नई नई condition आगी तो दोनों के बीच में क्या लगेगा भाई plus क्योंकि जब काम खतम होने के बाद नई condition बनती है तो plus और काम खतम होने से पहले नई condition बनती है तो मंटी प्लाई अब इन दोनों की मंटी प्लाई कर देना क्या होगा 2 into में क्योंकि एक बार दो बार तो 2 into में 26 C4 और इसको बच्चो जब solve करोगे तो इसका answer आएगा 29,900 क्या आएगा 29,900 तो ये आपको बच्चो solve करना है ये आपको क्या करना है? solve करना है तो इस तरीके से बच्चो आपका ये combination का जो topic है proper तरीके से खतम हो गया है next class में ये chapter में proper खतम करा दूँगा और फिर हम लोग next class में फिर हम लोग next class में एक नए chapter की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसका नाम होगा APGP यानि sequence and series चलिए आप लोग ये उतार लीजे और question number 6 ट्राइ कीजेगा इसी से belong करेगा वो question और आप आराम से कर लेंगे ठीक है चलिए बाई